हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 355 को। इसका हेडिंग है duty of the union to protect states against external aggression and internal disturbance. इसमें लिखा गया कि it shall be the duty of the union to protect every state against external aggression and internal disturbance. पहले यहाँ तक समझते हैं कि ये स्टेटमेंट का मतलब क्या है। तो ये बोलता है कि यूनियन का ये ड्यूटी है, ये ज़िम्मेदारी है कि वो स्टेट को प्रोटेक्ट करे फ्रॉम एक्सटर्नल एग्रेशन। मतलब कोई स्टेट को बाहर का देश अगर हमला कर रहा है तो यूनियन का ये ज़िम्मेदारी बनता है कि वो उस स्टेट को हमलावर से बचाए। इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं, अरुणाचल प्रदेश जो 1129 किलोमीटर लॉन्ग बॉर्डर शेयर करता है चाइना के साथ। अगर मान लीजिए कल को चाइना ये स्टेट अरुणाचल प्रदेश में खूब गोलाबारी करने लगे, बॉम्ब फेंकने लगे, तो ये यूनियन का ज़िम्मेदारी होता है कि वो ये अरुणाचल प्रदेश को प्रोटेक्ट करे। अब समझते हैं इंटरनल डिस्टर्बेंस का मतलब क्या होता है। तो मान लीजिए अगर कोई स्टेट में बहुत ज्यादा दंगा हो रहा है, पूरा मार काट चल रहा है और अगर स्टेट गवर्नमेंट इसको कंट्रोल नहीं कर पा रहा है तो ये यूनियन गवर्नमेंट का जिम्मेदारी बनता है कि ये इशू को वो सॉल्व करे एंड स्टेट के सिविलियंस को वो प्रोटेक्ट करे by sending his central army troops. या फिर अगर दो स्टेट के बीच अगर कोई भी टेरिटोरियल वाटर का डिस्प्यूट चल रहा है तो भी यूनियन गवर्नमेंट का ये जिम्मेदारी बनता है कि ये इसको सॉल्व करे। ये आर्टिकल में एक और पार्ट है, to ensure the government of every state is carried on in accordance with the provisions of the constitution. मतलब यूनियन और सेंट्रल गवर्नमेंट का ये ये भी एक ड्यूटी है, ज़िम्मेदारी है कि वो देखे कि सारा स्टेट गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूशन के जो भी प्रोविजंस उसमें दिया गया है उसके मुताबिक काम कर रहा है या नहीं। तो ये आर्टिकल 355 से हम लोग क्या सीखें कि यूनियन का ये ड्यूटी है कि वो स्टेट को प्रोटेक्ट करे एंड उस पर नजर रखे कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक काम कर रहा है या नहीं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये आर्टिकल 355 समझ में आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए कॉन्स्टिट्यूशन के दूसरे आर्टिकल समझने के लिए।